नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Rajat Malot, director Malot hospital Jaipur. आज हम स्लिप कैपिटल फीमोरल एपिफिसिस नामक डिजीज़ के बारे में जानेंगे और इसका क्या क्या ट्रीटमेंट पॉसिबल है उसके बारे में जानेंगे। दोस्तों, ये नाम बहुत बड़ा है, स्लिप कैपिटल फीमोरल एपिफाइसिस। ये जनरली बच्चे के कूल्हे को <clears throat> affect करने वाली बीमारी है और यदि ये टाइमली डायग्नोज न हो तो ये बहुत ही तेज़ी से बढ़ती है और उसके बाद पूरे हिप को डैमेज कर देती है। दोस्तों, ये जो डिजीज़ है ये जनरली 10 से 15 साल के बच्चों में होती है और जो बच्चे मोटे होते हैं, जिनका वज़न ज़्यादा होता है या फिर जिनको हार्मोनल प्रॉब्लम्स होती है, उनमें ये डिजीज़ ज़्यादातर पाई जाती है। इसके जो प्रमुख लक्षण है वो होता है कि बच्चे को अचानक से राइट या लेफ्ट दोनों में से कोई एक कूल्हे में अचानक से दर्द होना चालू हो जाता है। पेरेंट्स समझ नहीं पाते और बच्चा कहता है कि वो थोड़ा सा कहीं पे गिरा था, उसके बाद से उसको सीवियर पेन हो रहा है और इतना ज़्यादा पेन होता है कि बच्चा जो है वो पैर ज़मीन पे रख नहीं पाता और पैर को बाहर की तरफ घुमा के, जिसको हम एक्सटर्नल रोटेशन बोलते हैं, ऐसे करके रखता है। और यदि आप बच्चा लेटा हुआ है और आप उसके हिप को मूवमेंट्स करा के देखेंगे तो वो बच्चा करने ही नहीं देगा या फिर बहुत ज़्यादा पेनफुल होगा। ऐसे में जब हमने देखा है कि पेरेंट्स डॉक्टर के पास लेके जाते हैं तो बच्चे के एक्सरे करवाते हैं। एक्सरे में जो सबसे कॉमनली मिस्टेक होती है कि ये बच्चे के जो कूल्हे का एक ही एंगल में एक्सरे करते हैं। नॉर्मली हम कोई भी एक्सरे को करते हैं तो दो एंगल होने चाहिए, एपी व्यू और लैटरल व्यू। ये जो बीमारी है इनिशियल स्टेज में सिर्फ लैटरल व्यू में ही पकड़ी जाती है और हमने देखा है कि ज़्यादातर जो भी प्राइमरी लेवल के डॉक्टर्स हैं वो इसमें सिर्फ एपी व्यू ही करते हैं और ये बीमारी मिस हो जाती है। तो जब भी आपको इस तरह का हिप पेन होए, हमेशा एंगल जो एक्सरे का होना चाहिए वो दो डायरेक्शन में होना चाहिए, एपी व्यू और लैटरल व्यू। अगर आपको लग रहा है कि इस तरह का प्रॉब्लम है और आपके बच्चे के एपी और लैटरल व्यू में इस बीमारी के लक्षण है, तो आपको इमीडिएटली इसमें दो या तीन प्रमुख चीज़ें करनी चाहिए। नंबर 1, आपको बच्चे को ज़्यादा चलाना नहीं चाहिए, because जितना बच्चा उस पर वेट डालेगा ये बीमारी और तेज़ी से बढ़ेगी। नंबर 2, आपको एक्सपर्ट ओपिनियन जो कि बच्चों के ऑर्थोपेडिक डॉक्टर होते हैं उनकी राय लेनी चाहिए। और नंबर 3, जो इसका स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है, अगर ये बीमारी बहुत इनिशियल स्टेज में है तो हम इसमें एक स्क्रू डालते हैं, उसको इन सीटू स्क्रू फिक्सेशन कहते हैं। इस स्क्रू डालने से ये जो प्रॉब्लम है ये वहीं रुक जाती है और उसके बाद ये बढ़ती नहीं है। इस स्क्रू डालने का बच्चे का पेन जो है वो इमीडिएटली गायब हो जाता है और उसके बाद वो नॉर्मली 6 to 8 weeks में चलने फिरने और नॉर्मल एक्टिविटी कर सकता है। ध्यान रखिएगा, ये अगर एक हिप में हुआ है तो चांसेस है कि ये दूसरे हिप में भी हो सकता है। साथ साथ में इसके साथ जो हमारे को मेन चीज़ है <clears throat> वो है इवैल्यूएशन कि ये बच्चे को क्यों हुआ है। तो उस केसेस में आपको एक एंडोक्राइनोलॉजिस्ट यानी बच्चों के जो हार्मोन के स्पेशलिस्ट होते हैं उनकी भी राय लेनी चाहिए और बच्चे को कोई थायराइड या फिर डायबिटीज़ या इस प्रकार की कोई और बीमारी तो नहीं है, ये रूल आउट करना चाहिए।
यदि ये बीमारी बहुत तेज़ी से बढ़ गई है तो फिर ये एक एक्सपर्ट ट्रीटमेंट ही इसमें चाहिए रहता है। नॉर्मल जो डॉक्टर्स हैं वो उससे बेटर है कि आप बच्चों के ऑर्थोपेडिक से ही इस बारे में सलाह लें। और इसमें जो हम ट्रीटमेंट करते हैं उसको हम सेफ सर्जिकल डिसलोकेशन बोलते हैं। ये एक बहुत ही एडवांस सर्जरी है जिसकी हाई ट्रेनिंग चाहिए और इस सर्जरी में बच्चे के कूल्हे को डिसलोकेट करके और बाद में इसको वापस से रीसेट करके स्क्रू डाल के वापस से रिलोकेट करते हैं। ये कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी, हम पेरेंट्स से ये निवेदन करते हैं कि इस स्टेज तक बच्चा ना पहुंचे, आप इमीडिएटली इनिशियली जब भी इस तरह की डिजीज़ हो या इस तरह का पेन हो, आप इमीडिएटली ऑर्थोपेडिक ओपिनियन लें और एक्सरे के द्वारा इस डिजीज़ को ठीक करने का इनिशियल स्टेज पे ही प्रयास करें। तो दोस्तों, यदि हम इस बीमारी के बारे में यदि आप कुछ और जानना चाहते हैं या हमसे कोई पॉइंट रह गया है तो आप हमें कमेंट में लिख के आप मैसेज कर सकते हैं, हम इसका रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसको लाइक करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.